Hello everyone, welcome to my channel, hope आप लोग अच्छे होने और आप लोगों की preparation अच्छे चल रही होगी है आज मैं आप लोगों के साथ RV Assistant का score से एर करने वाला हूँ कि कैसे आप अराम से easily 90 plus score कर सकते हैं अगर आपके तैयारी अच्छी सी है, थोड़ी बहुत भी और अगर आप slivers अच्छे से complete कर चुके हैं तो आप बहुत easily 90 score कर सकते हैं, 90 plus बहुत जल आरवी Assistant की exam होने वाली है, आप लोगों के पास time बहुत कम है इसलिए आप लोगों को अब जादे से जादा mock देना है चलिए मैं आप लोगों के साथ score share करता हूँ कि मेरा score क्या था आरवी Assistant में, जो recent में मैंने mock दिया था तो यहाँ पर आप दे सकते हैं, recent में आरवी Assistant 2022 का जो mock था 22 February का mock है, यह चलि रिजल्ट देखते हैं, तो रिजल्ट में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा टूटल 95.50 score बना है रैंग जो है वो रैंग 5 ए टूटल लगभग साढ़े 11,000 student में यहाँ पर मेरे 96 टूटल करेक्ट हुए हैं और दो wrong हुए हैं और दो unattempt हैं चलि देखते हैं क्या accuracy था, तो यहाँ पर परसंटाइल देख सकते हैं, मेरा 100 परसंटाइल है accuracy 98 परसंट है और attempt भी 98 परसंट है यहाँ पर मैं आगे आप लोग के साथ share करने माला हूँ कि क्या questions लेवलते हैं किस टाप से question पूछे जाते हैं तो सबसे पहले देख सकते हैं आपकी English language में total 30 question में मेरा 29 attempt था और 29 correct गया मतलब 100 परसंट accuracy था quantitative attitude में मेरा 35 question टोटल 35 question थे attempt मेरा 34 था और current 32 था और एक unattempt था reasoning में total 35 question थे 35 attempt किया हूँ मैं और total 35 सही गया है तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरा overall यह था rank चलिए अब देखते हैं तो overall rank यहाँ पर मेरा 5 नमर पर सोग कर रहा है चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सा question जो है वो मैंने आपके साथ miss किया था मतलब unattempt question था तो यहाँ पर देख सकते हैं यह reasoning में यहाँ पर आप लोगों को जो questions of level था यह passes related तो passes काफी easy था बहुत simple words के passes थे आप लोगों को ज्यादा difficulty नहीं देखने को मिला था यहाँ पर आप देख सकते हैं जो question थे जो यह PQRS जो form में question आते वो भी काफी ज्यादा easy पूछे गए थे अगर आपको English का थोड़ा भी अच्छा understanding होगा तो बहुत easily item कर लेंगे math का जो level था बहुत कम था बहुत level था moderate से भी कम था मतलब easy level का था यहाँ पर simplification से ज्यादा question आप लोगों को देखने को मिला था एक question मेरा यहाँ गलत हो गया था up stream और down stream से और दूसरा गलत हो गया था मेरा mensuration chapter से और जो earn item था वो मेरा probability से था क्योंकि मैंने अभी तब probability chapter नहीं पढ़ा हूँ reasoning में चलिए देखते हैं कि कैसा था reasoning मेरा total सही किया था 35 question था 35 attempt किया था तो सारा सही गया था तो आने वाले time में में सारा details आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप कैसे preparation कर सकते हैं कहां-कहां से आप लोगों को follow करना चाहिए किस तरह से आपको concept clear करना चाहिए और mock आपको कैसे देना चाहिए आने वाले time में मैं आपको live mock भी देकर दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा तो चैनल पर नए है तो subscribe करते हुए जाईएगा चलिए मिलते हैं next video पर अभी के लिए bye thank you